हेलो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome back to my YouTube channel. So जैसे कि प्रीवियस वीडियो में आप लोगों ने देखा कि हमने कॉइन मार्केट कैप का ओवरव्यू और ट्रेडिंग व्यू का ओवरव्यू किया है और हमने टेक्निकल एनालिसिस और फंडामेंटल एनालिसिस के बारे में समझा है। सो, आज की इस वीडियो में हम चार टॉपिक रिकवर करेंगे, जिसमें सबसे पहले हम बात करेंगे Types Of Trade के बारे में। हम जानेंगे Types Of Trade क्या है और कितनी टाइप्स की ट्रेड्स होती हैं और मैं आपको बताऊंगा कि आपको कौन सी ट्रेड करनी चाहिए। Then हम बात करेंगे Types Of Market में, जिसमें हम हम मार्केट Types Of Market जानेंगे, मार्केट के स्केल्स और ट्रेंड्स के बारे में जानेंगे। तीसरा हमारा टॉपिक है Dollar Cost Averaging और चौथा हमारा जो मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक है वो है हमारा Portfolio Management. ये टॉपिक आपने अच्छे से समझना है, ये हमारा मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक है। सो चलिए हम अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। सो, हमारा फर्स्ट टॉपिक है Types Of Trade. जैसे कि आप देख सकते हैं कि हमारी चार टाइप्स की ट्रेड्स होती हैं, जिसमें हमारी पहली ट्रेड होती है स्कैल्पिंग, दूसरी Trade होती है इंट्राडे, तीसरी ट्रेड होती है हमारी स्विंग और चौथी हमारी लॉन्ग टर्म ट्रेड। जैसे कि आप देख सकते हैं कि मैंने हर ट्रेड के नीचे टाइम फ्रेम लिखा हुआ है। इनका मतलब है कि हम इन टाइम फ्रेम्स पे, इन टाइम्स के चार्ट पे हम ट्रेड करते हैं। जैसे कि स्कैल्पिंग जो है वो हम वन थ्री फाइव मिनट के चार्ट पे ट्रेड करते हैं, ये हमारा टाइम फ्रेम है चार्ट का। हमारा इंट्राडे जो इंट्राडे है उस पे हम पंद्रह, तीस और पैंतालीस मिनट की ट्रेड करते हैं टाइम फ्रेम पे। स्विंग में हम एक, दो, चार, छः और बारह घंटे के टाइम फ्रेम पे ट्रेड करते हैं और लॉन्ग टर्म में हम वन डे का चार्ट, वन वीक का चार्ट और वन मंथ के टाइम फ्रेम के चार्ट को देखते हुए लॉन्ग टर्म में हम ट्रेड करते हैं। सो पहले जो हमारी ट्रेड है स्कैल्पिंग। तो दोस्तों स्कैल्पिंग हमारी जैसे कि हम आप लोग ने वन डॉलर की बिड की है, ठीक है, वन डॉलर की आपने ट्रेड की है और जैसे ही आपको one point one, one point two, one point five dollar का प्रॉफिट होता है, वैसे ही आप उस ट्रेड में से एग्ज़िट हो जाते हो, उस ट्रेड को क्लोज़ कर देते हो। और हम इसमें टेन मिनट से ज़्यादा ट्रेड नहीं करते। हम कोशिश, हमें इसमें कोशिश करनी होती है कि हम फाइव मिनट से पहले पहले ट्रेड को क्लोज़ कर दें। स्कैल्पिंग ये होती है। दूसरी हमारी ट्रेड होती है इंट्राडे, जिसमें हमारा जो चार्ट होता है वो पंद्रह, तीस और पैंतालीस मिनट का होता है। इसमें हम, हम एक दिन के अंदर अपनी ट्रेड को क्लोज़ करते हैं। तीसरी हमारी होती है स्विंग। स्विंग में हम एक दिन की भी कर सकते हैं और एक हफ़्ते तक भी कर सकते हैं, लेकिन हम एक हफ़्ते से कम ही करते हैं, एक, दो या तीन दिन। जैसे कि सपोज़ मैंने आज एक Bitcoin बाई किया, ठीक है, Bitcoin का थोड़ा सा स्टेक बाई किया और मैंने उसे परसों और परसों या वन वीक बाद मैंने उसे सेल कर दिया, ठीक है। मैंने दो दिन या चार दिन तक होल्ड किया और मैंने उसे सेल कर दिया। ये होती है हमारी स्विंग ट्रेडिंग।
लॉन्ग टर्म में हमारा होता है, जैसे कि मैंने Bitcoin बाई किया और मैं उससे Bitcoin या कोई सा भी और कॉइन मैं बाई करता हूँ, लाइट कॉइन, इथीरियम, उसे मैं लॉन्ग टर्म के लिए ए, सेव करके रख लूँगा। मैं उसे तकरीबन तीन महीने से ज़्यादातर अपने पास रखूँगा, जैसे कि मैं एक साल या दो साल जितना भी टाइम मैं रखना चाहूँ उतना टाइम रख लूँगा। जब मुझे ज़्यादा प्रॉफिट जब भी मिलेगा, तीन महीने बाद मुझे एक साल बाद ज़्यादा प्रॉफिट मिल रहा है तो मैं उसको सेल करके मार्केट से एग्ज़िट हो जाऊँगा। लॉन्ग टर्म में ये होता है कि हम जितने ज़्यादा देर होल्ड करते हैं हमें उतना ज़्यादा प्रॉफिट होता है। तो ये होती है हमारी चार टाइप्स की ट्रेड। अभी मैं आपको बताता हूँ कि आपको कौन सी ट्रेड करनी चाहिए। अगर आप बिगनर हैं, अगर आप न्यू स्टार्ट कर रहे हैं, तो मैं आपको बोलूँगा कि आप स्विंग ट्रेड से स्टार्ट करें और आप इंट्राडे ट्रेडिंग पे जाएं, फिर स्कैल्पिंग पे जाएं, फिर लॉन्ग टर्म पे जाएं, ठीक है। और अगर आप फुल टाइम ट्रेडर बनना चाहते, फुल टाइम ट्रेडिंग कर रहे हैं, आपके पास टाइम ही टाइम है, आप ना जॉब कर रहे हैं और आप अगर ट्यूशन वगैरह या अगर आप कॉलेज या यूनिवर्सिटी नहीं जाते, तो आपको मैं सजेस्ट करूँगा कि आप लॉन्ग के आप स्विंग और इंट्राडे ट्रेडिंग करें और स्कैल्पिंग करें, क्योंकि स्कैल्पिंग में हमें बहुत ज़्यादा टाइम चाहिए होता है, हमारा सारा टाइम देना होता है इंट्राडे, स्कैल्पिंग और स्विंग में। और अगर आप जॉब करते हैं, आप पार्ट टाइम या आप कॉलेज में जाते हैं, आप स्टूडेंट हैं या स्कूल में जाते हैं, आप पार्ट टाइम करना चाहते हैं, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप लॉन्ग टर्म और स्विंग की तरफ जाएं। स्कैल्पिंग और इंट्राडे में हमें ज़्यादा टाइम देना होता है, तो इसलिए हम उसकी तरफ नहीं जाएंगे। सो ये था हमारी Types Of Trade जिसके बारे में हमने जाना है। अभी हम, हम देखेंगे Types Of Market के बारे में जानेंगे। Types Of Market की Types Of Market में हमारी दो किस्म की टाइप्स होती हैं, जिसमें हमारी सबसे पहली टाइप होती है टाइप ऑफ ट्रेंड, जिसमें हमारी जो मार्केट में हमारी जो ट्रेंड्स होते हैं वो तीन किस्म के ट्रेंड होते हैं। जैसे कि पहला हमारा ट्रेंड होता है अप ट्रेंड, जिसमें जो हमारी प्राइस होती है कॉइन की वो कंटिन्यूसली ऊपर की तरफ जा रही होती है। एग्जाम्पल किस तरह से कि जैसे कि हमारी टेन डॉलर से प्राइस स्टार्ट हुई, वो ट्वेंटी डॉलर पे गई, ट्वेंटी डॉलर से वो टू डॉलर माइनस हुई, यानी कि एटीन डॉलर पे प्राइस आई, थोड़ी सी नीचे आई, लेकिन अगेन उसने बिग जंप किया, वो एटीन डॉलर से सीधा थर्टी डॉलर्स पे चली गई। थर्टी डॉलर से अगेन वो थोड़ी सी डाउन आई ट्वेंटी एट डॉलर पे, ट्वेंटी एट डॉलर से अगेन वो फोर्टी डॉलर पे चली गई, जिससे हमारी जो प्राइस होती है वो कंटिन्यूसली ऊपर की तरफ जाती रहती है, जिसे हम कहते हैं अप ट्रेंड। देन यहाँ पे आता है हमारा दूसरा ट्रेंड, जिसे हम कहते हैं डाउन ट्रेंड, जिसमें सेम जैसे हमारी प्राइस ऊपर जा रही होती है वैसे ही हमारी प्राइस नीचे आ रही होती है। किस तरह से, जैसे कि हमारी फोर्टी डॉलर टॉप पीक थी प्राइस की, अब प्राइस जो है नीचे आ रही है, थर्टी डॉलर पे आई, थर्टी डॉलर से अगेन थोड़ी सी ऊपर गई, two dollar thirty two dollar हो गई, देन थर्टी टू डॉलर से अगेन उसने जंप किया ट्वेंटी डॉलर पे, ट्वेंटी डॉलर से अगेन प्राइस थोड़ी सी ऊपर गई, ट्वेंटी टू डॉलर हुई, ट्वेंटी टू डॉलर से अगेन प्राइस नीचे आई टेन डॉलर पे, इसे हम कहते हैं डाउन ट्रेंड। देन हमारा एक और ट्रेंड होता है, तीसरा ट्रेंड जो होता है साइड वे ट्रेंड, जिसमें जो हमारी प्राइस होती है वो थोड़ी सी ऊपर जाती है, अगेन उतनी ही नीचे आ जाती है, फिर ऊपर जाती है, फिर नीचे आती है। सपोज़ हमारी जो बेयर्स थे उन्होंने टेन डॉलर पे बाय किया, देन टेन डॉलर पे बाय करके उन्होंने सेल करना शुरू किया, जिससे हमारी जो प्राइस थी वो नीचे आ गई। फाइव डॉलर पे आई, फाइव डॉलर पे आके उन्होंने बाइंग करना शुरू कर दी, जिससे हमारी प्राइस अगेन टेन डॉलर पे चली गई। टेन डॉलर पे अगेन उन्होंने सेलिंग शुरू कर दी, जिससे अगेन हमारी जो प्राइस थी वो फाइव डॉलर पे आ गई, जिसे हम कहते हैं साइड वे ट्रेंड। ये तीन ट्रेंड होते हैं। इसे मैं आपको चार्ट में एग्जांपल के तौर पे बताता हूँ कि चार्ट में ये किस तरह से आपको पता चलेगा। तो जैसे कि मैं बीटीसी के चार्ट में जाता हूँ, सो यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हैं कि यहाँ से हमारा जो है अपवर्ड ट्रेंड शुरू हो रहा है कि प्राइस कंटिन्यूसली ऊपर की तरफ जा रही है यहाँ पे। देन अगर आप यहाँ पे देखें तो यहाँ पे हमारा साइड वे ट्रेंड शुरू हो गया है। पहले अप ट्रेंड आया, देन साइड वे ट्रेंड आया, प्राइस ऊपर नीचे ऊपर नीचे हुई। देन यहाँ से अब आप देखें सीधा प्राइस जो है डाउनवर्ड की तरफ चली गई, यानी कि हमारी जो प्राइस है वो कंटिन्यूसली नीचे की तरफ चले गई। यानी कि हमारा एक ट्रेंड जो है वो एक बार नहीं रुकता, हमारा जो ट्रेंड है वो चेंज होते रहते हैं। ठीक है, जैसे ही हमारी डाउनवर्ड गई तो अगर हम आगे जाते हैं तो यहाँ पे अगेन हमारी जो है वो मिडवे स्टार्ट हो गई। देन यहाँ पे हमारी प्राइस ऊपर गई, फिर हमारी डाउनवर्ड गई, फिर हमारी यहाँ से प्राइस ने बिग जंप किया, ऊपर गई, और फिर जो है वो हमारी प्राइस ड्रॉप हुई, डाउनवर्ड ट्रेंड उसने शुरू किया। सो इस तरह से जो है हमारे जो तीनों ट्रेंड हैं वो एक साथ प्ले होते रहते हैं। ठीक है, कभी मिडवे ट्रेंड चलता है, कभी डाउनवे ट्रेंड चलता है और कभी अपवर्ड ट्रेंड चलता है, जिससे हमें ध्यान रखना होता है कि हमें देखना होता है, नज़र बनानी होती है कि हमारा कब कौन सा ट्रेंड चलता है। सो ये था हमारे तीन टाइप्स के ट्रेंड। अब हम बात करेंगे साइकिल के बारे में। ए, मार्केट में हमारे दो टाइप के साइकिल्स होते हैं, जिसमें सबसे पहला बुल बेयर और बुल साइकिल होता है और एक बेयर साइकिल होता है। बुल जो होते हैं वो जो हमारी कॉइन है वो कंटिन्यूसली ऊपर की तरफ लेके जाते हैं, अप ट्रेंड बनाते हैं जो बुल्स होते हैं, और जो बेयर्स होते हैं वो अप ट्रेंड बनाते हैं, वो प्राइस को नीचे की तरफ लेके जाते हैं। वो कैसे लेके जाते हैं? उनके पास जो होता है, उनके पास सबसे ज़्यादा पैसा होता है, मींस कि उनके पास सबसे ज़्यादा मार्केट कैप होता है, जिसकी वजह से बुल बेयर्स जो है वो मार्केट को जब चाहें ऊपर लेके जा सकते हैं। ठीक है, और जो बेयर्स होते हैं वो मार्केट को नीचे लेके जाते हैं। तो ये हमारे दो टाइप्स के साइकिल होते हैं। अब मैं आपको बताऊंगा कि Bitcoin जो है वो हमारा मेजर कॉइन है। जो Bitcoin पे हम देखते हैं वही ही बाकी कॉइन्स पे भी हम देख सकते हैं। जैसे कि अगर Bitcoin नीचे जा रहा है तो हमारे जो बाकी कॉइन्स हैं अगर आप उनको देखेंगे तो वो भी नीचे की तरफ जा रहे होते हैं। जैसे कि अभी मैं आपको ये Bitcoin का मैंने चार्ट ओपन किया, इस पे मैं आपको लाइट कॉइन को कंपेयर करके दिखाता हूँ। सो जैसे कि हम यहाँ पे प्लस के आइकन पे क्लिक करेंगे, प्लस के आइकन पे मैं सिंपली लाइट कॉइन का एल टी सी कोड और यू एस डी सर्च करूँगा। सो यहाँ पे अब आप देखेंगे तो यहाँ पे वेट शो नहीं हुआ अभी, गेन करते हैं, अ, यहाँ पे चलते हैं हम, यहाँ पे चल के हम प्लस के आइकन पे क्लिक करके इथीरियम को कंपेयर करते हैं। ये देखें यहाँ पे हमारा जो है ये ऑरेंज लाइन जो देख रहे हैं ये इथीरियम का चार्ट आ चुका है। और अगर हम थोड़ा सा जूम करते हैं तो ये देखें जैसे जैसे हमारा Bitcoin का चार्ट देखें, जैसे जैसे हमारा Bitcoin ऊपर जाता है वैसे वैसे ही हमारा इथीरियम भी ऊपर जाता है। जैसे जैसे Bitcoin नीचे आता है वैसे वैसे ही हमारा इथीरियम नीचे आ रहा है। 99% चांस होते हैं जो Bitcoin कर, जो Bitcoin का चार्ट कर रहा होता है, लाइक अप जा रहा होता है ट्रेंड या डाउन ट्रेंड जा रहा होता है, वही बाकी कॉइन्स पे भी हमें शो हो रहा होता है। 99% चांसेस होते हैं हमें हमेशा Bitcoin, क्योंकि Bitcoin एक मेजर कॉइन है, ठीक है, इस पे जो हरकत मूवमेंट हो रही होती है वही मूवमेंट बाकी सब कॉइन्स पे भी हो रही होती है, सिर्फ इथीरियम पे नहीं बल्कि बाकी भी किसी भी चार्ट को आप देखें। जैसे कि अभी मैं लाइट कॉइन को ओपन करता हूँ, सो अभी आप ये जो ब्लू वाली लाइंस देख रहे हैं ये लाइट कॉइन की ये लाइंस है। ये देखें जैसे जैसे Bitcoin ऊपर जा रहा है वैसे वैसे इथीरियम और लाइट कॉइन का भी चार्ट ऊपर की तरफ जा रहा है। जैसे जैसे Bitcoin नीचे आ रहा है वैसे वैसे लाइट कॉइन का चार्ट नीचे जा रहा है। जैसे जैसे साइड वेव्स बन रही हैं, अगर आप देखें यहाँ पे साइड वेव्स बन रही हैं, वैसे वैसे ही Bitcoin और इथीरियम की साइड वेव्स बन रही हैं। जैसे अप ट्रेंड Bitcoin में बन रहा है वैसे ही ये बाकी कॉइन्स में भी अप ट्रेंड बन रहा है। ये मेजर कॉइन है जो इस पे मूवमेंट हो रही होती है वही बाकी सब 99% चांस होता है कि बाकी सब पे भी मूवमेंट हो रही होती है। तो आपने हमेशा इस पे नज़र बनाई रखनी है, हमेशा आपने इसको फॉलो करते रहना है, ठीक है। ये था हमारा Types Of Market, जिसमें हमने देखा है कि Markets के ट्रेंड क्या होते हैं और साइकिल कौन-कौन से होते हैं। अब हम सीखेंगे कि Dollar Cost Averaging क्या होती है। कॉस्ट एवरेजिंग के बारे में अब, अब मैं समझाता हूँ। सो Dollar Cost Averaging दोस्तों एक टेक्निक होती है जिसमें हम इन्वेस्टमेंट करने से पहले इस टेक्निक का यूज़ करते हैं, जिससे हमें हमारी इन्वेस्टमेंट का पता चलता है कि हम कितना प्रॉफिट कर सकते हैं इस टेक्निक की मदद से। सो Dollar Cost Averaging को मैं एक एग्जांपल के तौर पे समझाता हूँ। जैसे कि मैंने और मेरे दोस्त ने एक इन्वेस्टमेंट निकाली कि मेरे पास इतने हैं, तुम्हारे पास भी इतने हैं, तो हम दोनों इसका Bitcoin बाय करते हैं। ट्वेल्व थाउजेंड डॉलर फंड उसके पास था, ट्वेल्व थाउजेंड डॉलर फंड मेरे पास था। उसने जनवरी के स्टार्टिंग में चालीस हज़ार डॉलर जब प्राइस थी Bitcoin की, तब उसने बारह हज़ार डॉलर का Bitcoin बाय कर लिया। सारा का सारा उसने एक ही बार में इन्वेस्ट कर दिया, जिससे उसके पास जो Bitcoin की क्वांटिटी हो गई 0.3% उसके पास Bitcoin की क्वांटिटी हो गई। और उसने और मैंने ये किया कि मैंने जनवरी के जब Bitcoin चालीस हज़ार डॉलर का था तब मैंने एक एक हज़ार का बाय कर लिया। मैंने सोच मैंने कहा कि मैं हर एक महीने में एक हज़ार डॉलर का Bitcoin बाय करूँगा। और मैंने जब फर्स्ट मंथ बाय किया तो मेरे पास जो क्वांटिटी आई 0.03% क्वांटिटी आई, जो कि मेरे दोस्त से 10 टाइम कम थी और उसकी मुझसे 10 टाइम क्वांटिटी ज़्यादा थी। मगर मैंने हर महीने एक एक हज़ार डॉलर का Bitcoin बाय करना शुरू कर दिया। उसने एक ही बार में सारा बाय कर लिया था जिसके उसकी क्वांटिटी ज़्यादा थी। सो मैंने हर महीने Bitcoin एक हज़ार डॉलर का बाय किया, जिसमें Bitcoin की प्राइस चेंज होती रही, दूसरे महीने ज़्यादा हुई, तीसरे महीने कम हो गई, फिर कम हो गई, जिससे ये हुआ कि मेरे पास Bitcoin की क्वांटिटी ज़्यादा हो गई जब Bitcoin इनकी प्राइस कम हुई, जैसे कि दिसंबर, नवंबर, अक्टूबर, सितंबर और अगस्त में Bitcoin की जो प्राइस थी वो 50% कम हो गई। Forty percent, forty, forty thousand dollar से चालीस हज़ार डॉलर से स्टार्ट हुआ था और twenty thousand, eighty thousand dollar पे आ गई। जब ये इसकी प्राइस कम हुई तो मुझे ये उसमें फ़ायदा ये हुआ कि मुझे क्वांटिटी ज़्यादा मिल गई, यानी कि मुझे ये, मैंने अगर फर्स्ट मंथ एक हज़ार डॉलर का बाई किया तो मुझे ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री क्वांटिटी मिली, और जब मैंने सितंबर में बाई किया तो तब Bitcoin की प्राइस कम थी और एक हज़ार डॉलर में मुझे क्वांटिटी ज़्यादा मिली। सो ऐसे कुल मिला के मेरे पास जो क्वांटिटी हो गई साल के एंड में ज़ीरो पॉइंट फोर एट हो गई और मेरे दोस्त के पास ज़ीरो पॉइंट थ्री परसेंट क्वांटिटी थी। इससे ये हुआ कि उसकी जो टोटल वैल्यू थी वो थी टू थाउजेंड डॉलर, यानी कि फोर्टी थाउजेंड डॉलर से Bitcoin आ चुका था टू थाउजेंड डॉलर पे। सो उसकी जो वैल्यू बनी वो बनी सिक्स थाउजेंड डॉलर, ठीक है। और मेरी जो एवरेज प्राइस थी Bitcoin बाय करने की वो ट्वेंटी एट थाउजेंड डॉलर थी और मेरे पास क्वांटिटी ज़ीरो पॉइंट फोर्टी एट डॉलर थी, फोर्टी एट Bitcoin थी, और मेरी जो वैल्यू बनी वो बनी thirty thousand five hundred eighty three. मेरी इससे टेन टाइम्स ज़्यादा वैल्यू हो गई क्योंकि मेरे पास क्वांटिटी ज़्यादा है, क्योंकि मैंने हर महीने एक एक हज़ार डॉलर इन्वेस्ट किया है और मैंने जब कम Bitcoin की प्राइस कम हो गई थी तब मुझे ज़्यादा क्वांटिटी मिली। तो इससे ये समझ में आता है कि अगर हम एक ही बार में सारा का सारा Bitcoin बाय कर लेते हैं और बाद में उसकी प्राइस ऊपर नीचे हो जाती है तो उसमें हमें नुकसान हो सकता है। हमेशा हमने अपने फंड्स को डिवाइड कर देना है। जब हमारी जैसे कि अभी हमने ज़्यादा से ज़्यादा पे बाय कर लिया, जब हमारा कम हुआ हमने उस पर बाय कर लिया, जब उस पर कम हुआ तो उस पर हमने Bitcoin बाय कर लिया। और जब अब सपोज़ हमने सोचा कि नेक्स्ट ईयर Bitcoin की प्राइस 55,000 पे चली गई, तो जैसे ही Bitcoin की 55,000 पे चली गई, हम दोनों दोस्तों ने मिलकर सोचा कि हम अब इसे सेल करेंगे। तो हमने सेल किया, जिसमें मेरे पास क्वांटिटी थी zero point forty eight dollars forty eight Bitcoin की, जिस पे मुझे प्रॉफिट हुआ 118% और मेरे दोस्त की जो क्वांटिटी थी वो 0.3 थी, जिसमें उसको फ़ायदा, उसको प्रॉफिट हुआ 38% का। सो जिसमें उसने प्रॉफिट किया फोर थाउजेंड डॉलर का और मैंने प्रॉफिट किया थर्टीन थाउजेंड डॉलर का। सो ये होती है dollar cost averaging. Types of trade, आपको Types Of Market और Dollar Cost Averaging समझ में आ गया है। आज की इस वीडियो में हमने तीन टॉपिक्स को रिकवर किया है। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में हम रिकवर करेंगे Portfolio Management। मैं इस वीडियो में आपको समझा दूं, बट Portfolio Management के लिए एक अलग वीडियो बनाऊंगा, क्योंकि वो मेन टॉपिक है और उस पर ये वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, जिसकी वजह से मैं आपको नेक्स्ट पार्ट टू में उसको समझाऊंगा। Portfolio Management most important topic है। अगर हम पोर्टफोलियो मैनेज नहीं करते तो हमारी जो कंप्लीट प्राइस है वो लिक्विडेट हो जा हो सकती है, मतलब कि हम अपना सारा पैसे जो हैं वो सारे लूज़ कर सकते हैं। सो Portfolio Management समझना बहुत ज़रूरी है। आज की वीडियो में I hope कि आप लोगों को Types Of Trade क्या होती हैं, किस तरह से होती हैं, आपको मार्केटिंग के बारे में समझ में आ गया होगा, ट्रेंड्स के बारे में पता चल गया है, साइकिल के बारे में पता चल गया है और Dollar Cost Averaging के बारे में पता चल गया है। अभी नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Portfolio Management में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो Like करना और चैनल को Subscribe करना और नेक्स्ट वीडियो ज़रूर देखना, और कंप्लीट कोर्स देखने के बाद ही आपने इन्वेस्टमेंट शुरू करनी है। आपने जैसे जैसे वीडियोस देखते जा रहे हैं वैसे वैसे ही आप डेमो ट्रेडिंग करते जाएं ताकि आपको प्रैक्टिस होती जाए। नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह आने वाली वीडियोस में मैं आपको डेमो ट्रेडिंग के बारे में भी बताऊंगा कि किस तरह से डेमो ट्रेडिंग करनी है। So thank you so much for watching, bye.